बहुत बहुत सोगत है स्विपी का हमारी यूट्यूब चैनल एस्टोन मेडिया में महुराज राव दिख रहे हैं इस्टोन मेडिया शुरूब चैनल घाड़ बेर इंटरेंस एक्जाम 2014 उसके लिए ओनलाइन आवजन शुरू हो गई है फॉर्म की सरीके से भरना है शुरू से लेकर के लास्तन इस पर में हम बात करेंगे आप अंतिम चंतक बने रहे है फॉर्म वही भर सकते है जिनका ग्रजूशन किलियर है पार्ट बन पार्ट टू पार्ट थीरी तीनों किलियर है तब ही आप फॉर्म भर सकते हैं अपेरिंग वाले student आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं फॉर्म भरने के लिए description में लिंक दिया गया है उस पर आप एक बार किली करेंगे तो आप में student यहां पर आ जाएंगे इस website पर यहां पर आने के बाद अब यहां पर स्किन पर बिहार बीर्ड ऑनलेन फॉर्म 2024 ऐसे करें अब देख पर अब दन शुरू हो गया है ऐसे भर फॉर्म वाला जो यह पोस्ट है इस पर आप एक बार किली करेंगे इस पर आप किली करेंगे उसके बाद से ऐसा interface खुल जाएगा अब यहां पर देखिए आपके syllabus के बारे में सारी जानकारी आपको मिल जाएगा कितना पैसा लगेगा व आप किस तरह से फॉर्म भर रहा है सारा का सारा instruction आपको मिल जाएगा कौन कौन डोकूमेंट लाएगा सारा चीज मिल जाएगा syllabus क्या है कहा कहा से question पूछे जाएगे इसके बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी आप देख पार है कौन सब्जेक्स से कितने निमर का question रहेग इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आ जाएगे फ़र्म भरने के लिए दिखें फ़र्म भरने के लिए सबसे पहले आप देख पार यहाँ पर आपको नया रजिस्ट्रेशन करना होगा आप 2024 में First Time 28 का फर्म वरने आ रहे तो सबसे पहले आपको registration करना होगा registration करने के लिए आप देख पार है नहीं रिजिस्ट्रेसन वहला जो बटन है इस पर आपको एक बार click करने होगी click करने के बाद यहां पर आपको अपना ID password बना लेना होगा लेकिन उसे पहले यदि आप बिहार बेर इंटेंस एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं और BBI कोश्चन के इंतिजार में है कम समय में अच्छे दंबर से पास होना है तो उसके लिए BBI कोश्चन विद एंसर आपको जुरुत हो यानि वैसे ही कोश्चन हम पर है जिसको पर करके जा और एक्जाम में वो कोश्चन आ जाए और हम पास हो जाए तो उसके लिए सेलेक्टेट कोश्चन विद एंसर पैताली सो प्लेस कोश्चन ये आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्सर में इसका डारेक्ट पर्चेस लिंक दिया गया है उस पर आप क्लिक करके आप यहां पर आप अब सना जाएगा आप देख आप पार इसा इंटर अजागा यहां पर आप को बिलिंग डीटेल्स फिलक करना है 99 तो पीज से भी कम हो जाएगा यां। आप मेरा कुपन候 कोड इस्तामाल करते हैं अब देख पार है है burk ौपन अब सु कोड कर आ डौन है क्लिक हेर पर आप एक बार क्लिक कर देते हैं तो आप देख पार यहां पर 89 रोपीज जैने 10% आपको छूट भी मिल जाएगा तो यहां पर अपना नाम लिखना है फोन नमबर लिखना है इमेल आड़ी लिखना है और एक पासवर्ड अपने मन से कोई भी क्रियेट कर लेना है जो की याद रहे अपने मन से एक दो तीन ABCD करके भी आप पासवर्ड बना सकते हैं उसके बाद से जैसी आप प्लेस ओडर पर क्लिक करेंगे प्लेस ओडर पर उसके बाद से पेबेंट का अप्शन आ जाएगा पोन पे गूगल पे या जो है कि आप डेविट कार्ड करके आप पेबेंट कर देंगे पासवर्ड बनाएगा इमेल आड और पासवर्ड लॉगिन करके आप कितने बार भी चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं कुशन देखिएगा तो इस टाइप से कुशन मिलेगा देख पार है यही है पीडिएफ जो की काफी सेलेक्टेड कुशन है जो की कम समय में आपक करके जो की आप पोश्ट आज कर सकते हैं आपको कॉमेंट बॉक्स में भी हेल्ट लाइन नंबर आपको मिल जागा तो चली यहां पर आते हैं अब यहां पर हम नीव इस टेसन वाले बटर पर एक बार किली करते हैं इस पर किली करने के बाद देख पार हैं फरस्ट नेम डे जैसे ऐसा बड़ा लेना है जो कि आपको याद रहें और यहां पर कंट्री कोड में मुबाइल नंबर का देख पार है एक यहां पर आपको यहां पर धर्च करनी है उसके बाद से क्याप्चा कोड डालना है कौन वहला एस इजी ओ एफ ए आपके समय में जो भी होगा आप वाले बटन पर किलिक करनी है जैसे ही आप वाले बटन पर किलिक कर रहें कुछ एसा इंटर्फेस आजाबैर यहाँ पर कह लिगसे तो आप लिक यहां पर Kathbor치 नहीं कर सकते हैं उसके बाद आप देख पार है ऐसा इंटर्फेस आ जाएगता है आप देख लिख एइसा Active your account. अब यहाँ पर कहा जा भाँत आपना बनाए हैा उसको Act5 कर लिजे. तो आपको Active your account वाले आप्शन पर एक बार किलिख करनी है और यहाँ पर üसर नेम लाँ डालना है. यूजर नेमें आप जो कि यहाँ पर email id तालेंगे, जो आपने भी दिया है. उसके बाद से activation code आपके email id या mobile number पर एक OTP गिया होगा मामे student वो जो है कि आपको यहाँ पर डाल देनी है और यहाँ पर submit वाले बटन पर आपको click कर देनी है उसके बाद से click here तो login वाला option आजागा इस पर click करके आपको login करना है ऐसा आने के बाद फिर आपने यहाँ पर आना है sign in वाले बटन पर click करना है क्योंकि आपने ID password बना लिया है उसके बाद से login ID जो आपका login ID है त्मामे student वो आपका जो है कि जो आपने email ID बनाया था और जो password अपने मन से बनाया था उसको यहाँ पर डाल करके आपको login करनी है तो आप देख पार है मने यहाँ पर जो email ID जला था वो और जो password बनाया था वो मने डालती है उसके बाद से submit वाले बटन पर click करते हैं सबीट वाले बटन पर आप जैसे click करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा यह इस पर कब click करना है जब आप form भर लेंगे तब उससे पहले my application वाला जो form है उस पर आप एक बार click कीजिएगा click करने एक बाद आप देख पार है program name यहाँ पर बीएड और एक है सिक्षा सास्त्री जो सिक्षा सास्त्री संस्क्रीट से कामेसवर्सी विश्यविदल दरभंगा से जो बीएड करना चाहते हैं एस्पेसली संस्क्रीट के लिए वो होता है वो इस पर click करेंगे नीचे वाले पर बाकि जो नर्मले स्टुएंट है वो बीएड वाले option पर click करेंगे उसके बाद स अब यहां पर अप्लिकेशन डिटेल्स है फोटो एंड सिग्नेचर अप्लोड करने का एजुकेशन डिटेल्स अब देख पर एजुकेशनल है डोकुमेंट अप्लोड है एक्जामनेशन सेंटर है प्रिवीव एंड कनॉफर्म है छे स्टेप है देख पार है एक को आप अप in Hindi लिखना है आप देख़ो पर उसके बास यहां पर उनका कि यहाँ पर ढमिसायल करना है घ्यार से बाहर कहां को बतानी है अपको आपको यहां हैं मनलिटी इसके अरविव करmez यहां मिनलोग करते verse करना इसके बाद से मारी टेल इसके बतानी है तुमायमे इंस्ट्रीन घेख पारें आपको अपना अइड्रेसे ना है जिसमें आप देख पारें अपना भाला का यहां पर नाम नामागों हो थивается यह वाला जो star है इसको fill up करना compulsory है यदि आप फिल अप नहीं करते हैं तो आप आगे नहीं भर पाएंगे आप देख पाएंगे तो यहां पर तुमामें student आधार नंबर वाला पर यहां पर compulsory लगा हुआ है तो बिना आधार नंबर दर्ज की वे आप आगे नहीं जा सकते तो यहां पर आप address जाल दीजिएगा उसके बास आप देख पार है पंवान ऑध्र centr आट्रेस है यदि उपर वाला address और नीचे वाला address इड्रेस सहम है टो सेम एड्रेस पर एक बार टीक कीजिएगा उसके बास फिल हो जागा उसके निचे मोबायल नंबर है आप देख पार है उसके बास यह details फिलब करने के बाद, save and proceed वाले बटन पर आपको किलिक करनी है, आप देख पार है, जैसी आप save and proceed वाले बटन पर आप किलिक कीजिएगा, उसके बास यहाँ पर आ जागा कि आप अपना photo अपलोड कीजिए, यहाँ आप आप देख पार है, upload photo है, upload full English signature, उसके यह वो ऐसा अपना पूरा नाम लिखता है, तो पूरा नाम लिखिएगा, save round करके नहीं छोड़ीजिगा, जहाँ पर भी full name कहता है, मतलब यह है कि जैसा भी नाम आप authentic अपने document में देते हैं, बिल्कुल वैसे ही आपको लिखना होता है, full signature का मतलब यही होता है, तो आपको आपना इसमें phone अपलोड करना है, signature English में और Hindi में signature अपलोड करने के बाद, आपको आगे बरना है, तो यह है पहले choose file पर click करना है, choose file पर click करने के बाद, आप अपने gallery से उसको select कर दिजेगा, select करने के बाद, तब upload वाले option पर click की जगा तब upload होगा choose file पर click करके gallery से choose करने के बाद तब upload वाले button पर click करनी है तो आप देख पर है मैंने यहाँ पर font upload कर दिया signature upload कर दिया choose file पर click करके और यहाँ पर upload वाले option पर click करके चैसी आप upload कर देगे automatic यहाँ पर save and proceed का option आजागा उस पर आपको एक पर click करनी है अब यहाँ पर जो है की साउधाने से अपना educational details fill up करनी है जैसे कि आप देख पार है उपर पहले matrix क्या बताना है कि आपने matrix जो है कि किस board से परिक्षा पास की उसके बाद से जो है कि आपको बताना है कि आपका जो है की passing year क्या था तुमा में student आप देख पार है जो भी आपका passing year होगा आप यहाँ पर बता दीजीगा उसके बाद से आपको अपना school का नाम बताना है उसके बाद से आप देख पार है obtain marks यह आपको बतानी है आप यहाँ पर देख पार है यह aggregate marks जो है की इसमें आपको अपना full marks लिखना है कितने number का था उसमें से आपने जो है की कितना number आप receive किये वो आपको बताना है और total जो है की तखिए percentage में यह automatic जो है की आपका percentage ले लेगा उसके बाद से आप जैसे enter की बात होगी तो फिर आप inter वाला अपना board चूज कीज़ेगा आप कब पास किये थे इंटर की परिक्षा वो जो है की आपको यहाँ पर बता दनी है तमाम स्टूडेंट उसके बाद से आप देख पर यहाँ पर बताने के बाद आपको अपना स्कूल चूज करना है इसकूल चूज करने के बाद आपको अपना जो है की obtain marks यहाँ पर बता दनी है तमाम स्टूडेंट aggregate marks यहाँ फूल marks कितने का था वो आपको बतानी है यह automatic जो है की यहाँ पर ले लेगा उसके बाद से graduation आपको बतानी है की आप BA है BSC, B.com या BE है यहाँ आप other है यहाँ बता दनी है तो BA आपको चूज करने है जो भी आपका इस्ट्रीम होगा उसके हिसाब से कहां से आपने pass किया है यह आपको तमाम स्ट्रूइंट बता दनी है उसके बाद से आपको अपना passing year तमाम स्ट्रूइंट आपको चूज के लिना, कि आपने passing year, आपका passing year क्या है, उसके बास से आपको अपने college का नाम बता ना, जहां से आपने परिक्षा पास किये है, उसके बास से जो है कि जो पीजी किये हुए हैं वो देंगे otherwise save and proceed पर क्लिक करके वो आगे भर जाएंगे ये सब details जो है कि आप लोग साउधानी पुरुवक अच्छे से भली जिएगा उसके बाद से आप जो है कि secondary mark sheet यानि high school वाला mark sheet upload कीजिए उसके बाद से इंटर का mark sheet upload कीजिए उसके बाद से graduation का mark sheet upload कीजिए और आप बिहार के निवासी है तो बिहार का आप देख पार है permanent residence certificate मैंने वहाँ पर बिहार चूज किया था तो यहाँ पर आपको आवासिय certificate यहाँ पर upload करने के ल आप अपलोड वाले button पर click करके आपको यहाँ पर अप दिख पार है document uploaded successfully इसी तरह कर सी आपको बारी बारी से आप देख पार यहाँ पर इंटर वाला उसके बाद से प्रोसीड वाले बटन पर हम यहाँ पर किली करते हैं, किली करने के बाद, अब देखिए यहाँ पर आपको चूज़ करना है अपना examination center की कहाँ पर जा करके आप exam देना चाहते हैं पहला में हम देते हैं मुझफफरपूर, दूसरा में हम देते हैं बगल का ही दर्भंगा, उसके बाद से तीसरा में यहां पर तुमामें स्ट्वेंट सबसे नजदीक, कौन है मेरे लिए तो यहां पर आप देख पारें, मैंने यहां पर तीन चूज कर लिया कि भाई हमको पह करेंगे, यह पूरा फॉर्म खुल करके आपके सामने आजागा, फॉर्म खुल करके सामने आएगा, आप देख पारें सारा डीटेल्स मिला लीजिएगा, उसके बाद से आई कनफर्म दे अबब पर किलिक कीजिएगा, आप देख पारें, जैसे यहां पर कनफर्म एंड सब submit वाले बटन पर किलिक कीजिएगा उसके बाद से जो है कि आप किसी भी परकार का इसमें correction वगरा नहीं कर पाएंगे तो तुमामें student correction करने से पहले submit करने से पहले आप लोग एक बार देख लिजेगा go back जा करके ये तो preview करिए लिजेगा go back जा करके आप चाहे तो edit कर सकते हैं क्योंकि दुबारा आप correction इसमें नहीं कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर confirm and submit वाले बटन पर किलिक करता हूँ आप देख पर यहाँ पर कहा जा रहा है कि आप लोग edit न कर पाएगे यदि submit कर दीजेगा तो एक बार याद किलिजे ठीक है मैं ओके पर किलिक करने के बाद तुमामें student आप फिर से नीचे आएंगे और यहाँ पर आ आप लोग किलिक करेंगे तुमामें student उसके बाद से यह payment gateway आईसा खूलेगा अब देख पार है बिल्कुल आईसा यह आपका application ID है program है amount यहाँ पर 1000 कह रहा है क्योंकि यह जेनरेल काटगरी से है 750 OBCBC वाले के लिए आ सकता है अब देख पार यहाँ आपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको online वाला option चूज करनी है online वाला option चूज करने के बाद अब यहाँ पर खा जारा credit card debit card या net banking से यह आप देख पार net banking on other यह SBI का net banking है आप देख पार है यह चार method है इससे आप payment कर सकते मैं यहाँ पर debit card आपको आप देख पर चूज करता हूँ यहाँ पर यह है इस पर देखिए 20 रुपिया 41 पईसा यह payment gateway चार्ज यानि service चार्ज उन्होंने ले लिया है तो प्रोसीड टू पेमेंट वाले option पर किली करते हैं कुछ आसा इंटर्फेस आ जागा यहाँ पर आने के बाद तुमामें student pay now का फिर बटन है इस पर आपको किली करनी होग उसके बाद से जो है कि यहाँ पर खुलेगा यह पे यूजिंग कार्ड वाला आप देख पारें कुछ आसा इंटर्फेस है अब यहाँ पर आपको अपना कार्ड नंबर डालना है एक्सपारी डेट डालना है उसके बाद से देख पारें किसके नाम से जो है कि वह कार्ड है मिरे व्रइंख एंडिया काड्र यहां पर कहा रहें कि व्रण चल रहा है अपके की दूसरा बैंक काड है यहां पर टीटेस जाने के बाद पेन आउपर किलिक कीजिगा पेन आउपर किली करने के बाद एक OTP जाएगा जो भी मोईल नमबर से आपका रिजिस्टर है या आपका यहां पर डाल दीजिएगा उसके बाद से पेमिन आ उपर किजिए जगा यहां पर यहां पर डालने का आ जा जागा मैं यहां पर अभी payment नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरे बैंक में यहां पर कहा जा रहा है कि Bank of India काट अभी थोड़ा जो कि उसमें दिक्कर चल रहा है इसलिए मैं यहें पर रोक रहा हूं बाकि आप लग पुरा step by step मैं आपके बढ़ा दिया किस तरह के से form भरना है आगर के form भ यह पुरा process है payment करने का form भरने का उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा description में लिंक है आप लोग जा करके वहां से form को fill up कर सकते हैं बहुत-बहुत धिन्वार आपका इस ब्रीकों देखने के लिए